कोरोना वायरस को लेकर देश दुनिया में हड़कंप मचा हुआ है और इसी बीच मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अजमेर कलेक्टर और भरतपुर कलेक्टर से कोरोना वायरस पर वीसी में नाराजगी जताई है।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
दरअसल अजमेर कलेक्टर विश्व मोहन शर्मा ने रविवार को वीडियो कॉन्फ्रेंस के दौरान सरकार को गलत और अधूरी जानकारी दी, जिसे सुनकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और चिकित्सा मंत्री रघु शर्मा ने कड़ी नाराजगी जाहिर की है। मुख्यमंत्री ने स्पष्ट कहा है कि कोरोना को लेकर कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी, फिर चाहे वो कोई कलेक्टर ही क्यों ना हो। सभी अफसर इसे गंभीरता से लेकर प्रदेश में काम करें। दरअसल कॉन्फ्रेंस में अजमेर कलेक्टर विश्वमोहन शर्मा मुख्यमंत्री को बता रहे थे कि डोर टू डोर जो सर्वे हुआ है उसमें जिले में एक लाख से अधिक लोगों की स्क्रीनिंग कराई जा चुकी है और इसी जानकारी पर चिकित्सा मंत्री रघु शर्मा ने कलेक्टर को टोकते हुए कहा कि जब पूरे राजस्थान में ही कुल एक दशमलव अड़तालीस लाख लोगों की स्क्रीनिंग हुई है तो ऐसे में अजमेर में यह आंकड़ा एक लाख रुप-, एक लाख कैसे पहुंच गया। इस पर कलेक्टर ने कहा कि जनवरी से ही डोर टू डोर सर्वे कार्य किया जा रहा है। तो फिर मंत्री रघु शर्मा ने कहा कि कोरोना वायरस तो फरवरी में राजस्थान में आया है और इसी गलत आंकड़े और सूचना पर मंत्री के साथ-साथ मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी नाराजगी जताई है। वहीं वीसी में अजमेर कलेक्टर के साथ-साथ भरतपुर के कलेक्टर नथमल डिडेल से भी सीएम ने नाराजगी जताई है। खैर, इस पूरे मामले से यह स्पष्ट है कि अजमेर का स्वास्थ्य विभाग लापरवाही, गलत आंकड़े देकर अपने काम को अंजाम दे रहा है, जिसके चलते कलेक्टर को सरकार की नाराजगी का सामना करना पड़ रहा है।